Hey guys, welcome back to the blogs, this is Manish और आप देख रहे हैं vlogs by Manish YouTube channel. तो गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्यों आपको पता है? क्योंकि मैं आज आपको vlogging tips देने वाला हूं। तो गाइस लास्ट तक देखिए, अगर आप ब्लॉगर बनना चाहते हैं तो मैं आपको आज कुछ टॉपिक्स नहीं कुछ टिप्स बताने वाला हूँ। जैसे आप ब्लॉगिंग कैसे शुरुआत कर सकते हैं, आपको क्या-क्या इक्विपमेंट्स का ज़रूरत होगा, तो ये चीज़ सब मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो लास्ट तक देखिए और कुछ सीख के जाइए। तो गाइस सबसे पहला टॉपिक है कैटेगरीज चूज़ करना। जैसे ब्लॉगिंग में बहुत सारे कैटेगरीज होते हैं, जैसे पहला हो गया motovlog, फिर ट्रैवल ब्लॉग, फिर एक्सप्लोरिंग, फिर lifestyle vlog, food vlog, बहुत सारे कैटेगरीज है ब्लॉग ब्लॉगिंग करने के लिए। तो आप इनमें से आपका जो सूटेबल है वो आप चूज़ कर सकते हैं कि आप कौन सा कैटेगरी में ब्लॉग करना चाहते हैं, क्योंकि जितने भी कैटेगरीज है ब्लॉगिंग के लिए वो वो फील्ड के लिए अच्छा है। अगर आप lifestyle vlog, आपका lifestyle vlog है और आप कुछ और food vlog कर रहे हैं तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो वही आपको अगर अगर सारा करना है तो आप सारा भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप एक ठो कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं। अगर आप सारा करना चाहते हैं तो आप सारा एक ही बार में कर सकते हैं। अगर आपको एक टॉपिक चूज़ करना है, जैसे motovlog हो गया, motovlog में क्या होता है कि बाइक होता है, राइडर होता है, राइड करते हैं, नए नए जगह जाते हैं, वो एक motovlog हो गया। और एक्सप्लोरिंग प्लेसेस एक हो गया, कोई नया जगह गए आप वो जगह को एक्सप्लोर किए, ये एक ठो टॉपिक हो गया। और food vlog में हो गया, आप सब जगह जाएंगे, फिर वहाँ का खाना खाएंगे और वो वहाँ के बारे में आप बताएंगे कि यहाँ कैसा है, अच्छा है बुरा है, वो चीज़ आपको food vlog में आप बताएंगे वहाँ पे। और lifestyle vlog में है कि आप दिन भर क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, वही आ जाता है lifestyle vlog में। सुबह से लेकर शाम तक आप क्या कर रहे हैं वही सब आ जाता है lifestyle vlog में। तो गाइस बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक। कैटेगरी चूज़ करने के बाद आता है नेक्स्ट टॉपिक, वहाँ पे आपको इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगा। अगर आप कैटेगरी चूज़ कर लिया और अगर आपके पास इक्विपमेंट ही नहीं है तो आप शूट कैसे करेंगे। तो गाइस आपको ज़्यादा कोई हाई एंड कैमरा नहीं चाहिए, ज़्यादा बड़ा बड़ा कैमरा नहीं चाहिए, आपको एक स्मार्टफोन हो जिसमें full H D video record कर पा रहे हैं, मतलब full H D video record हो जा रहा है वो फ़ोन में, तो वो फ़ोन भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस मैं भी फ़ोन से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं फ़ोन का क्वालिटी कैसे आ रहा है। तो आप भी शुरुआत कर सकते हैं फ़ोन में। ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए आपको इक्विपमेंट में, एक फ़ोन चाहिए और बस एक ट्राइपॉड चाहिए जिससे आप फ़ोन को होल्ड कर सकते हैं और कहीं भी मूव कर सकते हैं। अगर जैसे मैं एक्सप्लोरिंग वाला ब्लॉग करता हूँ, कोई जगह जाता हूँ वहाँ एक्सप्लोर करता हूँ, तो उस टाइप का अगर ब्लॉग बनाना है, ट्रैवल ब्लॉग बनाना है, तो आपको एक ट्राइपॉड ज़रूर ज़रूरी होगा, क्योंकि आप उसको कहीं पर रख के भी शूट कर सकते हैं। तो एक ट्राइपॉड बहुत ज़रूरी है आपका ब्लॉगिंग के लिए। और अगर आपके पास बजट है तो आप माइक भी यूज़ कर सकते हैं। स्टार्टिंग पीरियड में आपको उतना ज़रूरत नहीं है माइक का, बट धीरे धीरे कुछ दिन कुछ वीडियोस बनाने के बाद आपको माइक का ज़रूरत होगा। तो गाइस आप माइक भी परचेस कर सकते हैं। अगर आपको कॉलर माइक चाहिए तो वो भी आप परचेस कर सकते हैं, या तो फिर आप शॉटगन माइक यूज़ कर सकते हैं जो आपके डायरेक्ट फ़ोन का ऊपर में माउंट हो जाएगा। तो गाइस थर्ड टॉपिक है कि अगर आप मोबाइल से शूट कर रहे हैं तो मोबाइल का जो कैमरा में आप देख के शूट करिएगा। अगर मैं इधर ही देखिए, अगर मैं स्क्रीन पे देख रहा हूँ तो मैं थोड़ा सा इधर टेढ़ा देख रहा हूँ। अगर मैं यहाँ कैमरा में देखूँगा, ये साइड में कैमरा है तो मैं वहाँ अगर कैमरा में देख रहा हूँ तो आपके साथ मेरा आई कॉन्टैक्ट अच्छे से हो रहा है। अगर आई कॉन्टैक्ट आपके ऑडियंस के साथ अच्छा से होगा तो उनको भी अच्छा इंटरेस्टिंग लगेगा देखने के लिए और वो आपकी वीडियो अच्छे से देखेंगे। तो ये चीज़ का एक ध्यान रखिएगा कि आपको लेंस नहीं, स्क्रीन में नहीं देखना है, आपको लेंस में देखना है। तो लेंस में देखिए, मेरा भी कभी कभी गलती होता है, मैं भी स्क्रीन में देखता हूँ, बट फिर भी धीरे धीरे करते करते ये प्रैक्टिस हो जाएगा। और अगर आप ऐसे बोलने टाइम फंबल करते हैं तो मैं एक चीज़ आपको रिकमेंड करूँगा, आपको अगर जो भी बोलना है वो चीज़ को एक बार कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए और उसके बाद जब भी अभी आप भूल जाएंगे तो उसको देख के आप बोल सकते हैं। तो ये एक थोड़ा टिप है आपके लिए। तो गाइस बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। और हाँ गाइस, अगर आप अच्छे से बोल नहीं पा रहे हैं तो आप मिरर के पास प्रैक्टिस कर सकते हैं बोलने का। कि आप अपना स्टार्टिंग ऐसे ही बोल सकते हैं मिरर के पास में, जो भी एक टॉपिक चूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे बोल सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही फ़ोन उठाओ और सीधा लग जाओ बोलने और अपलोड ना मत करना, बस ऐसे ही प्रैक्टिस करना बोल बोल के, ताकि आपका एक्सपीरियंस हो जाए और अच्छे से आप बोल पाएँ। गाइस और सबसे बड़ा मेन टॉपिक है, आप वीडियोस देखिए यूट्यूब में कि बाकी लोग कैसे बना रहे हैं, आप उनसे उनको देखेंगे तो आप और अच्छी तरह से सीखेंगे। तो आप वीडियोस देखिए यूट्यूब में कैसे बनाया जा रहा है, क्या कैसे हो रहा है, वो कैसे बोल रहे हैं, उनका बोलने का तरीका कैसा है, वो चीज़ सब आप देखिए और वो चीज़ सब भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। और हाँ गाइस, अगर आप पब्लिक में ब्लॉग कर रहे हैं तो कभी डरिए मत कि कोई देख रहा है आपको, वो देखेगा तो क्या सोचेगा, ये सब मत सोचिए। सीधा आप जाइए, अपना कैमरा में फोकस करिए, आप कैमरा ही में देखिए, जो आसपास लोग हैं वो लोग को किसी को मत देखिए, अपना कैमरा में फोकस करिए, जो आपका कंटेंट है उसी में फोकस करिए। अगर आप इधर उधर देखेंगे कि लोग क्या लोग क्या बोलेंगे, मुझे देख रहे हैं, सब घूर रहे हैं, ऐसे अगर आप सोचोगे तो आप ब्लॉग नहीं कर पाओगे पब्लिक में। हाँ गाइस, अगर आप कहीं जा रहे हैं, कोई जगह एक्सप्लोर कर रहे हैं तो वो जगह का कुछ अच्छा सा सिनेमैटिक लीजिए वहाँ का, और ज़्यादा ज़्यादा सिनेमैटिक मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा डालिएगा बीच बीच में, जैसे किसी सीन के बीच में एक ट्रांजेक्शन कर एक या दो या ऐसे डाल सकते हैं वहाँ पे ट्रांजेक्शन, जैसे आप कैमरा को इधर मूव कर रहे हैं या तो फिर इधर या अप डाउन, ऐसे ऐसे कुछ भी आप देख सकते हैं। मैं इसके सिनेमैटिक्स सिनेमैटिक्स का वीडियो भी लेके आऊँगा, कैसे सिनेमैटिक वीडियो शूट करना है वो इसके बाद या उसके बाद कोई एक वीडियो में मैं बनाऊँगा उसका भी। तो अगर आपको उसका भी इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल में और कुछ दिन बाद आइएगा, वो वाला वीडियो भी होगा तो आप उसको भी देख लीजिएगा। और गाइज़ ब्लॉग का सबसे मेन पार्ट है स्टोरी। तो गाइज़ जैसे हम लोग बचपन में सु, सुना करते थे अपने दादी से, नाना जी से, जैसे स्टोरी सब स्टार्टिंग में स्टार्ट होता था, फिर उसके बाद बीच में क्लाइमैक्स, फिर उसके बाद लास्ट में एंड होता था। वैसे ही ये ब्लॉग भी वैसे ही है। आप स्टार्टिंग में सुबह को स्टार्ट किए ब्लॉग, फिर उसके बाद बीच में आपका जो भी टॉपिक था वो बीच में आप कवर किए, फिर उसके बाद लास्ट में आप एंड किए। ऐसे ही है ब्लॉग भी, ऐसे ही है। पहले स्टार्टिंग करना है, जैसे आप शुरू करते हैं वीडियो वैसे ही शुरू करिएगा, उसके बाद बीच में कुछ क्लाइमैक्स होना चाहिए, थोड़ा मज़ेदार चीज़ कुछ होना चाहिए ताकि आपके व्यूअर्स को अच्छा लगे, फिर लास्ट में ख़त्म कर दीजिएगा वीडियो। एक बात, अगर आप सोचते हैं कि फ़ोन में ब्लॉग करेंगे तो कौन देखेगा हम लोग को, गाइस फ़ोन से ब्लॉग करना ज़्यादा बड़ा बात नहीं है, आपके अंदर जो टैलेंट है वो सबसे बड़ी बात है। तो ज़्यादा सोचिएगा मत कि मैं फ़ोन में ब्लॉग कर रहा हूँ, मेरे को कौन देखेगा। तो गाइस आप अच्छे से बोलिए, अच्छे से रिप्रेजेंट करिए, जो भी जगह जा रहे हैं वो जगह को अच्छे से एक्सप्लोर करिए, अच्छे से वो जगह के बारे में अच्छे से बताइए, तो जितने भी लोग होंगे वो आपकी वीडियो अच्छे से देखेंगे और पसंद भी करेंगे।
गाइस अगर आज का वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा या फिर आप कुछ नया सीखे ये वीडियो से तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर आज नया देख रहे हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, नीचे रेड कलर का बटन है उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं नेक्स्ट वीडियो सिनेमेटिक का ऊपर शायद लेके आऊँगा, सिनेमेटिक वीडियो, और, और भी थोड़ा कुछ बताऊँगा, पार्ट टू या पार्ट टू समथिंग कुछ बनाएंगे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर नहीं अच्छा लग रहा है मेरा वीडियो तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अच्छे से रहिए और नया नया चीज़ सीखते रहिए मेरा वीडियो सब देख देख के। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।